हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे डबली Linked list की, जानेंगे डबली Linked list है होता क्या है और इसमें कैसे एलिमेंट्स को ऐड किया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, डबली Linked list स्टार्ट करने से पहले अगर आपने सिंगल Linked list की वीडियो नहीं देखी है तो आप देख लीजिएगा, क्योंकि मैंने वहाँ पर आपको सब कुछ बताया सिंगल Linked list क्या होती है, कैसे उसमें इंसर्शन परफॉर्म करते हैं और कैसे उसमें डिलीशन परफॉर्म करते हैं, ठीक है। और ये जो पीडीएफ है इसी में सारा कोड है, ठीक है। Linked list का जितना भी कोड होगा, ठीक है, जितने भी जो भी मैं एक्सप्लेन करूँगा वो सब आपको एक ही पीडीएफ मिल जाएगा, Linked list वाली पीडीएफ में, ठीक है। और ये जो पीडीएफ है आपको हमारे गिटहब अकाउंट से मिल जाएगी और टेलीग्राम अकाउंट से मिल जाएगी। तो सबसे पहले समझते हैं डबल Linked list को, ठीक है। देखिए, डबल Linked list में दो लिंक होते हैं आपके, जैसे एक डाटा है हमारा, ठीक है, यहाँ पर मैंने फाइव रखा, ये एक डाटा होगा जो नेक्स्ट वैल्यू को पॉइंट आउट करेगा, एक ये डाटा होगा जो प्रीवियस वैल्यू को पॉइंट आउट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से आपके दो लिंक होंगे आपके पास, एक सिंगल, एक जो नेक्स्ट एलिमेंट को पॉइंट आउट करेगा, एक जो प्रीवियस एलिमेंट को पॉइंट आउट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से कनेक्शन आपको बनता हुआ दिखाई देगा। ये हमारी स्टार्टिंग एलिमेंट है तो यहाँ पर नल होगी वैल्यू, ठीक है, और हमारे पास एक हेड होगा, ठीक है, जो कि हमारे स्टार्टिंग एलिमेंट को पॉइंट आउट करेगा, ठीक है, उसका एड्रेस स्टोर करके रखेगा। जैसे ये दो सौ दस है तो ये दो सौ दस स्टोर करके रखेगा। उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन होती है, ये मैं पहले ही बता चुका हूँ, जैसे ये तीन सौ बीस हो सकता है, ठीक है। और फिर ये क्या करेगा, ये भी एक किसी और एलिमेंट को पॉइंट आउट करेगा जहाँ पर एक डिफरेंट वैल्यू एग्जिस्ट करती होगी, ठीक है। और इसका जो प्रीवियस होगा ये इसको पॉइंट आउट करेगा, और इसका जो नेक्स्ट होगा, ठीक है, वो एक और एलिमेंट को यहाँ पर पॉइंट आउट करेगा और उसका प्रीवियस इस वाले पॉइंट को पॉइंट आउट करेगा, ठीक है। और यहाँ पर जो लास्ट एलिमेंट है वो किसी को पॉइंट आउट नहीं करेगा, तो यहाँ पर नल हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपकी डबल Linked list होती है। अब इसमें क्वेश्चन क्या बनते हैं कि अगर कोई पर्टिकुलर पोजीशन पे इंसर्ट करना है एलिमेंट, ठीक है, एक नया एलिमेंट है वो आपको ऐड करना है, ठीक है, या फिर स्टार्टिंग में, एंड में, बिगनिंग में, या फिर इस पर्टिकुलर नोड या ये जो पर्टिकुलर नोड है इससे पहले, ठीक है, या फिर इससे बाद में, ठीक है, ये ऑपरेशन आपको चार ऑपरेशन देखने को मिलते हैं, ठीक है। एक तो बिगनिंग में, एक एंड में, ठीक है, और एक पोजीशन पे, किसी पर्टिकुलर पोजीशन पे आपको मिल जाएगा, ठीक है, बिफोर या आफ्टर, ठीक है, किसी पर्टिकुलर पोजीशन से पहले या उससे बाद में, ठीक है। तो हम ये सारे एक एक करके देखेंगे, इनका लॉजिक क्या बनेगा, इनका कोड क्या लिखा जाएगा वो हम देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसका सिंपल सा एक कोड लिख लेते हैं डबल Linked list का, ठीक है। तो यहाँ पर मैं स्ट्रक्चर ले लूँगा, स्ट्रक्ट, और यहाँ पर इसको लेता हूँ डी नोड, आपका डबल Linked list के लिए डी नोड हो गया हमारा, ठीक है। इसमें सबसे पहले वैल्यू क्या आएगी, इन्फो एल, इन्फो आ जाएगी, मतलब एक इंटीजर टाइप का आ जाएगा, इसको मैं नेम दे रहा हूँ इन्फो। और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, एक स्ट्रक्चर नोड ले लेंगे, मतलब दो पॉइंटर ले लेंगे जो कि आपके किस तरह के होंगे, आपके डी नोड टाइप के होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट, जिसको आप प्रीवियस भी कह सकते हैं, वैसे मैं इसको प्रीवियस करके यूज़ करूँगा, और एक लेफ्ट भी ले सकते हैं आप, ठीक है, जिसको मैं यहाँ पर नेक्स्ट करके यूज़ करूँगा, ठीक है, दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये इसका कोड हो गया। सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि अगर हमें ऐड करना है बिगनिंग में, स्टार्टिंग में ऐड करना है, तो उसके लिए क्या लॉजिक बनेगा। कोड लिखने से पहले मैं आपको लॉजिक समझा देता हूँ। देखिए पहले तो यहाँ पर देखिए, इससे पहले मैं एक बार ये वीडियो पूरी बना चुका हूँ, ठीक है, जिसमें मैंने आपका स्टार्टिंग में कैसे ऐड करते हैं, डबल Linked list में, एंडिंग में कैसे ऐड करते हैं, बिफोर किसी एलिमेंट कैसे ऐड करते हैं, आफ्टर किसी एलिमेंट ऐड कैसे करते हैं, ठीक है, और डिलीशन कैसे करते हैं, वो भी मैंने आपको सिखा दिया था। लेकिन यहाँ पर मैंने जो यूज़ किया था ट्रेडिशनल वे यूज़ किया था, जैसे ज़्यादातर बुक्स में दिया जाता है या ज़्यादातर हम जो एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है, जिसमें हम डबल Linked list लेते हैं, ये आपका इसके नेक्स्ट को पॉइंट आउट कर रहा है, ये इसके प्रीवियस को पॉइंट आउट कर रहा है, ठीक है। इस तरह वाली अप्रोच मैंने यहाँ पर लगाई थी, इस तरीके से मैंने आपको यहाँ पर एक्सप्लेन किया था, ठीक है। पहले जो मैं तरीका बता रहा हूँ, ठीक है, ये इस तरीके से मैंने एक्सप्लेन किया था। लेकिन जब मैं इसको एडिट करने बैठा, ठीक है, तो यहाँ पर मैंने ये देखा कि थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो रहा है ये तरीका, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो कंफ्यूजिंग क्रिएट कर रही थी। तो मैं यहाँ पर एक नया तरीका लेके आया हूँ, ठीक है, वो तरीका आपको कहीं और शायद मिल जाए, ठीक है, लेकिन बुक्स में तो नहीं मिलेगा, बुक्स में तो लेकिन ट्रेडिशनल वे को ही फॉलो किया जाता है, ठीक है। इस तरीके से मैं यहाँ पर लिंक डबल Linked list को रिप्रेजेंट नहीं करूँगा, एक डिफरेंट तरीके से करूँगा ताकि आपको बहुत अच्छे से कोड समझ में आए। क्योंकि देखिए लॉजिक समझने के लिए ये बढ़िया है, ठीक है, ये तरीका बढ़िया है, लेकिन जब हम कोड की बात करते हैं तो वहाँ पर ये कन्फ्यूजन क्रिएट करता है, ठीक है, थोड़ा सा। तो मैं इस तरीके को यहाँ पर यूज़ नहीं करूँगा, इस रिप्रेजेंटेशन को यूज़ नहीं करूँगा, ठीक है, तो डिफरेंट तरह का रिप्रेजेंटेशन यूज़ करूँगा, इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। तो यहाँ पर मैं सिंपल क्या करूँगा, एक ऐसे करके नोड ले लूँगा और यहाँ पर जो पॉइंटर मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ वो इस एरो से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। ये आपका प्रीवियस पॉइंटर हो गया और ये आपका नेक्स्ट पॉइंटर हो गया, ठीक है। इस तरह से मैं यहाँ पर इसको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ठीक हो गया। अब देखिए ये क्या कर रहा है, मतलब हमारा ये जो पॉइंट नोड होगा, पहला नोड होगा, वो किसको पॉइंट आउट करेगा आपके, वो आपके इसको पॉइंट आउट करेगा, ठीक है, और ये जो पॉइंटर होगा ये इसको पॉइंट आउट करेगा। मैं इस तरह से यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, नेक्स्ट हो गया, और ये जो नोड है इसका ये प्रीवियस हो गया। उसी तरह से इसका भी एक प्रीवियस होगा जो इस केस में नल को पॉइंट आउट करेगा, ठीक है, और इसका जो नेक्स्ट होगा वो किसको पॉइंट आउट करेगा, आपके इसको पॉइंट आउट करेगा, और ये आपके प्रीवियस इसको पॉइंट आउट करेगा। इस तरह से मैं यहाँ पर इसको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ ताकि जब मैं कोड लिखूँ तो काफ़ी आपको आसानी पड़े, ठीक है। तो इसको भी मैं इस तरह से रिप्रेजेंट करूँगा, ये क्या हो जाएगा इसका नेक्स्ट, ये इसका क्या हो जाएगा प्रीवियस, ठीक है, और इसका जो नेक्स्ट होगा वो किसको पॉइंट आउट कर, इसका जो नेक्स्ट होगा वो किसको पॉइंट आउट करेगा, नल को पॉइंट आउट करेगा, ठीक है। इससे काफ़ी आसान पड़ेगा। और यहाँ पर मैं क्या रखूँगा, वैल्यू रखूँगा, जैसे नाइन रखा, टेन रखा, ठीक है, वन ट्वेंटी रखा, और यहाँ पर वन थर्टी मैंने यहाँ पर वैल्यू रखी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए डायरेक्ट मैं इसका कोड लिख रहा हूँ कि मुझे यहाँ पर क्या करना है, एक नया नोड लिया मैंने, ठीक है, नया नोड लिया जिसमें वैल्यू दे रहा हूँ टू फिफ्टी, ठीक है। ये मुझे स्टार्टिंग में ऐड करना है, ठीक है। स्टार्टिंग में ऐड करने के लिए यहाँ पर अगर मुझे ऐड करना है इसको, तो यहाँ पर मुझे क्या करना पड़ेगा, इसका जो नेक्स्ट होगा, इसका जो नेक्स्ट होगा वो किसको पॉइंट आउट करना चाहिए, वो पॉइंट आउट करना चाहिए आपके इसको नाइन वाले एलिमेंट को। तो ये किसको पॉइंट आउट करेगा, नाइन वाले एलिमेंट को पॉइंट आउट करेगा, ठीक है।
तो यहाँ से मैं हटा देता हूँ इसको और इसको यहाँ पर लिख लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर लिखा मैंने, ठीक है, 250, और इसका जो नेक्स्ट होगा वो किसको पॉइंट आउट करेगा, 9 वाले एलिमेंट को पॉइंट करेगा। और अब 9 वाला जो पॉइंटर होगा वो उसका जो प्रीवियस होगा वो नल को पॉइंट आउट नहीं कर सकता, वो किसको पॉइंट आउट करेगा, वो पॉइंट आउट करेगा हमारे न्यू वाले नोड को, जो न्यू नोड है इसको ये पॉइंट आउट करेगा। तो यहाँ से इसको पॉइंट आउट ऐसे हम करवा लेंगे, ठीक है। और जो न्यू का प्रीवियस होगा वो किसको पॉइंट आउट करेगा, वो किसी को भी पॉइंट आउट नहीं करेगा, तो यहाँ पर मैं नल लिखवा ले रहा हूँ, ठीक है। ये समझ में आया आपको, ठीक हो गया। अब देखिए यही तरीका मैं कोड में लिखने वाला हूँ, ठीक है। अब इसको मैं कोड में लिखूंगा कि कैसे आप इसको ऐड करेंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले यहाँ पर जो न्यू होगा, न्यू में जो डाटा होगा उसमें मैं आइटम को डाल दूंगा। जैसे 250 है, ये मेरा आइटम है, ठीक है, ये मेरी वैल्यू है, तो यहाँ पर मैं वैल्यू को डाल दे रहा हूँ, ठीक हो गया। तो ये हमारा जो 250 है ये हमारी वैल्यू है यहाँ पर, ठीक है। तो न्यू के डाटा में मैंने वैल्यू डलवा दी। फिर मुझे यहाँ पर क्या करना है, देखिए न्यू का जो नेक्स्ट होगा, ठीक है, न्यू का जो नेक्स्ट होगा वो किसको पॉइंट आउट करेगा, यहाँ पर हेड को पॉइंट आउट करेगा, क्योंकि यहाँ पर जो पहला एलिमेंट होगा वो क्या होगा, हेड होगा। तो यहाँ पर ये हेड को पॉइंट आउट करेगा। इस केस में 9 क्या है, हेड है। तो यहाँ पर न्यू का जो नेक्स्ट होगा वो आप किसको पॉइंट आउट करेगा, हेड को पॉइंट आउट करेगा। और न्यू का जो प्रीवियस है वो किसको पॉइंट आउट करेगा, किसी को भी पॉइंट आउट नहीं कर रहा। तो यहाँ पर न्यू का जो प्रीवियस होगा वो किसको पॉइंट आउट करेगा, नल को पॉइंट आउट करेगा। तो यहाँ लिख देंगे नल, ठीक है। अब देखिए अभी हमें चेक कराना है कि कहीं हमारा जो Linked List है, डबल Linked List, वो कहीं एम्प्टी तो नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखूंगा, if asterisk head, जो हेड होता है हमारा, अगर वो नॉट इक्वल टू होता है नल के, तो उस केस में मैं क्या करूँगा, हेड के प्रीवियस की वैल्यू क्या कर दूंगा, जो हेड है इसका प्रीवियस वैल्यू कहाँ जा रहा है, न्यू में जा रहा है ना, तो हेड के जो प्रीवियस वैल्यू होगा वो किस चले जाएगा, आपका न्यू में। तो ये आपका कोड हो जाएगा। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, हेड को भी पॉइंट आउट करा दूंगा, क्योंकि अब ये हमारा स्टार्टिंग पॉइंट बन चुका है न्यू, तो मैं इसको यहाँ पर से हटा के यहाँ पर क्या कर दूंगा, इसको पॉइंट आउट करा दूंगा न्यू में, तो यहाँ पर न्यू को पॉइंट आउट करने लग जाएगा। तो ये स्टेप करवाएंगे हम। तो अब हेड किसको पॉइंट आउट करेगा, हेड किसको पॉइंट आउट करेगा, हेड पड़ेगा न्यू को पॉइंट आउट, तो न्यू को पॉइंट आउट करेगा। तो ये आपका सिंपल सा कोड हो गया, ठीक है, जिसमें हम लोग क्या करा रहे हैं, सबसे पहले न्यू में डाटा डलवा रहे हैं, न्यू में डाटा आया, फिर न्यू का नेक्स्ट, न्यू का नेक्स्ट मतलब ये अप ऊपर वाला जो एरो ये किसको पॉइंट आउट करेगा, हेड को पॉइंट आउट करेगा, ठीक है। और न्यू का जो प्रीवियस है वो किसको पॉइंट आउट करेगा, वो नल को पॉइंट आउट करेगा, ठीक है। न्यू का प्रीवियस नल को पॉइंट आउट करेगा। और फिर हम चेक करा रहे हैं कि अगर हेड की वैल्यू नल के बराबर नहीं होती है, मतलब एम्प्टी नहीं होता है, तो उस केस में क्या होगा, हम लोग हेड के जो प्रीवियस वैल्यू है वो यहाँ पर, क्योंकि हेड किस टाइम पॉइंट करा था, 9 को पॉइंट आउट करा था, 9 का प्रीवियस किसको पॉइंट आउट करेगा, न्यू को पॉइंट आउट करेगा, तो यहाँ पर न्यू आ जाएगा। अब देखिए जो मैं आपसे कह रहा था कि कन्फ्यूजन क्रिएट हो रहा था जब हम इस तरह से रिप्रेजेंट कर रहे थे, तो देखिए किस तरह का कन्फ्यूजन क्रिएट हो रहा था। मान लीजिए मेरी न्यू नोड है, ठीक है, और ये मेरी हेड वाली नोड है, ठीक है, और यहाँ पर मैंने 9 रखा है, यहाँ पर मैंने 250 रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए न्यू का जो नेक्स्ट है, न्यू का जो नेक्स्ट है वो इस डायग्राम के हिसाब से क्या दिख रहा है, नाइन के प्रीवियस को दिखा रहा है, क्योंकि हम नाइन के प्रीवियस को पॉइंट आउट कर रहे हैं। तो हम एक्चुअली में बच्चे करते क्या हैं इस केस में, इस डायग्राम के हिसाब से न्यू का जो नेक्स्ट है, ये न्यू है, इसका जो नेक्स्ट है वो ये है, ये किसको पॉइंट आउट कर रहे हैं, यहाँ पर एरो कहाँ पर जा रहा है, नाइन के प्रीवियस को। वो क्या करेंगे, यहाँ पर क्या लिख देंगे, हेड का प्रीवियस लिख देंगे। जबकि जो हेड का प्रीवियस था पहले स्टार्टिंग में न्यू नोड ऐड करने से पहले ये तो नल को पॉइंट आउट कर रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर ये कंफ्यूजन हो जाती है। तो बच्चे यहाँ पर क्या करते हैं, न्यू का next is equal to head का प्रीवियस लिख देते हैं। जैसे मैंने न्यू का next is equal to head लिखा है ना, क्योंकि यहाँ पर देखिए डायग्राम से हमें दिख रहा है क्योंकि जो न्यू का नेक्स्ट हो किसको पॉइंट आउट कर रहा है, हेड को पॉइंट आउट कर रहा है, ये नाइन को पॉइंट आउट कर रहा है। अगर मैं आपसे कहूँ ये जो नाइन का नेक्स्ट है किसको पॉइंट आउट कर रहा है, वो आप बोलेंगे टेन को पॉइंट आउट कर रहा है। अगर मैं इसी डायग्राम में आपसे पूछूँ कि जो नाइन का नेक्स्ट है वो किसको पॉइंट आउट कर रहा है, आप बोलेंगे यहाँ पर अगर वैल्यू टेन है तो टेन के प्रीवियस को पॉइंट आउट कर रहा है। तो आप क्या लिखेंगे, जो नाइन का नेक्स्ट है वो किसको पॉइंट आउट कर रहा है, वो पॉइंट आउट कर रहा है आपके टेन के प्रीवियस को। जबकि ऐसा नहीं है। अगर यहाँ पर हम देखें जो नाइन का नेक्स्ट है वो किसको पॉइंट आउट कर रहा है, टेन को पॉइंट आउट कर रहा है, क्योंकि टेन का प्रीवियस तो नाइन को खुद को पॉइंट आउट कर रहा है, ठीक है। अगर आप इसे लिखते हैं टेन का प्रीवियस को पॉइंट कर रहा है नाइन का नेक्स्ट, इसका मतलब वो खुद को ही पॉइंट आउट कर रहा है। तो यही गलती हो जाती है बच्चों से बार बार, वो हेड का प्रीवियस लिख देते हैं जहाँ पर उनको हेड लिखना होता है, ठीक है। यहाँ पर ये गलती ना हो, इस वजह से मैंने इस तरह के डायग्राम को चूज़ किया है। तो होप करूँगा आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। और जिस तरीके से मैंने यहाँ रिप्रेजेंट किया है उसी तरह से अगर आप भी रिप्रेजेंट करेंगे अपनी कॉपी में तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर इस तरीके में कहीं पर कहीं पर कन्फ्यूजन क्रिएट हो ही जाती है, ठीक है। ज़्यादातर मैंने अपने फ्यूचर्स में ये देखा है कि बच्चों को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है इस तरीके के मेथड में। तो हम लोग इस तरीके के मेथड को यूज़ करेंगे। यहाँ पर मैं डबल Linked List को इसी तरह से रिप्रेजेंट करूँगा। तो यहाँ पर मैंने एक नोड ले ली, ठीक है। यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, एक गिवन एलिमेंट, कोई हमें एलिमेंट दे दिया जाएगा या फाइव या सिक्स, ठीक है। उसके बाद हमें किसी भी नोड को, न्यू नोड को ऐड करना है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले कुछ नोड बना लेता हूँ। ये हमारी एक नई न्यू न्यू नोड बनाई मैंने, ठीक है, जिसको मैंने वैल्यू दी फाइव, ठीक है। इसका कुछ नेक्स्ट होगा, इसका कुछ प्रीवियस होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे क्या करना है, मैं आपसे कह रहा हूँ कि इसको डी के बाद एंटर करना है, डी के बाद ऐड करना है इसको, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सर्च करने का कोड नहीं बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि मैं पहले ही बता चुका हूँ Linked List में कैसे आप सर्च करते हैं किसी एलिमेंट को। अगर मुझे डी को सर्च करना है तो मैं क्या लॉजिक लगाऊंगा वो पहले ही बता चुका हूँ, ठीक है। तो रिपीट करने का कोई फायदा नहीं होगा उससे। अब देखिए मुझे इसके बाद इसको ऐड करना है। दो तरीके होते हैं ऐड करने के, या तो इससे पहले वो बोल दे कि आपको डी से पहले एक एलिमेंट ऐड करना है और डी के बाद एक एलिमेंट ऐड करना है। तो अभी हम क्या सीखेंगे कि डी के बाद अगर कोई एलिमेंट ऐड करना है तो कैसे ऐड करेंगे। तो यहाँ पर सिंपल सा लॉजिक देखिए आपको दिख रहा है, एफ का जो नेक्स्ट होगा, एफ का जो नेक्स्ट होगा वो किसको पॉइंट आउट करेगा, वो आपके डी के नेक्स्ट को पॉइंट आउट करना चाहिए। पहला स्टेप आपका ये होगा। अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं ऐसा कर देता हूँ, डी का जो नेक्स्ट होगा वो किसको पॉइंट आउट करने लग जाए, एफ को पॉइंट आउट करने लग जाए, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपकी मिस्टेक हो जाएगी, आपका ई क्या हो जाएगा, लॉस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले स्टेप क्या करेंगे, एफ को कहाँ पॉइंट आउट करना है, ई में। ई क्या है, डी का नेक्स्ट है, तो एफ को क्या करा लेंगे, डी के नेक्स्ट में पॉइंट आउट करा लेंगे, ठीक है।
यहाँ से इसको पॉइंट आउट करा लिया मैंने इस तरीके से इधर, ठीक है। ये मेरा फर्स्ट स्टेप हो गया। सेकंड स्टेप क्या होगा, देखिए सेकंड स्टेप मेरा हो गया कि जो डी का नेक्स्ट है, ठीक है, डी का नेक्स्ट है, अब वो किसको पॉइंट आउट करने लग जाए, एफ को पॉइंट आउट करने लग जाए। तो यहाँ पर ये एफ को पॉइंट आउट करने लग जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ से इसको इरेज कर देता हूँ मैं, यहाँ से इसको भी इरेज कर देता हूँ मैं अभी, ठीक है। तो यहाँ पर ये किसको पॉइंट आउट करने लगा, डी का जो नेक्स्ट है वो आपके पॉइंट आउट करने लग जाएगा, एफ को पॉइंट आउट करने लग गया, ठीक हो गया। और फिर हम लोग क्या करेंगे, एफ का जो प्रीवियस है, एफ का जो प्रीवियस है वो किसको पॉइंट आउट करेगा, डी को पॉइंट आउट करेगा। तो यहाँ पर एफ का प्रीवियस किसको पॉइंट आउट करेगा, डी को पॉइंट आउट करेगा, ठीक है। सेकंड स्टेप ये होगा। थर्ड स्टेप हमारा ये हो जाएगा। अब फोर्थ स्टेप देखिए क्या होगा, फोर्थ स्टेप हमारा ये होगा कि जो ई का प्रीवियस है, ठीक है, ई का प्रीवियस है वो किसको पॉइंट आउट करने लग जाए, एफ को पॉइंट आउट करने लग जाए। तो ई का जो प्रीवियस होगा वो किसको पॉइंट आउट करेगा, एफ को पॉइंट आउट करेगा। ये हमारा फोर्थ स्टेप हो जाएगा, ठीक है। अभी देखिए अगर मैंने यही आपका जो नॉर्मल डबल Linked list का डायग्राम दिखाते हैं बुक्स में, उससे मैं अगर रिप्रेजेंट करता तो वहाँ पर कंफ्यूजन कहाँ पर होती है। देखिए ये लास्ट के दो एलिमेंट है, मान लीजिए यहाँ पर आपका डी है, ठीक है, और यहाँ पर आपका ई है, ठीक है, और यहाँ पर मैं न्यू एलिमेंट ले रहा हूँ इस तरीके से न्यू, ठीक है, जिसमें मैंने एफ लिया। तो यहाँ पर आप क्या क्या कहते हैं कि जो डी का नेक्स्ट है, डी का नेक्स्ट है वो किसको पॉइंट आउट करना चाहिए, एफ के प्रीवियस को, एफ के प्रीवियस को। आप लिखते भी ऐसे ही, क्या लिखते हैं, डी का जो नेक्स्ट है वो उसमें वैल्यू क्या आ जाएगी, एफ के प्रीवियस की वैल्यू हो जाएगी, एफ के प्रीवियस की वैल्यू, जबकि ये गलत है, ठीक है, इस तरीके से नहीं होगा, इस तरीके से आप नहीं लिख सकते, ये गलत हो जाएगा आपका। तो इस तरीके से आप गलत ना लिखें, इसलिए मैंने यहाँ पर ये तरीका ही बनाया है, ठीक है, जिससे आपको अच्छे से समझ में आए, ठीक है, कहाँ पर क्या चीज़ पॉइंट आउट हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर से इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। अब इसका डायरेक्ट हम कोड लिखते हैं। सबसे पहले कोड में आ जाएंगे। अब कोड क्या होगा, सबसे पहले जो न्यू है, हमारा न्यू है, इसको मैं न्यू नेम दे रहा हूँ, ठीक है, और यहाँ पर हमारा एक हेड होगा जो इसको हेड को पॉइंट आउट करेगा। न्यू मैंने एक लिया जो डाटा लेगा या इन्फो ले लेगा। मैंने यहाँ पर एक्चुअली में इन्फो लिया था पहले, तो यहाँ पर इन्फो ले लेता हूँ और यहाँ पर वैल्यू मैंने डाल दी। फिर देखिए जो न्यू का नेक्स्ट होगा वो किसके बराबर होगा, किसके बराबर होगा, जो डी है, जो मुझे फाइंड करना है उसके नेक्स्ट के बराबर, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर देखिए एफ किसको पॉइंट आउट कर रहा है, जो डी का नेक्स्ट था उसको पॉइंट आउट कर रहा है। और मैं इसको देता हूँ नाम फाइंड नोड, ठीक है, जो मुझे फाइंड करनी है नोड वो आपकी डी होगी इस केस में, ठीक है। और मैं नोड को कैसे सर्च करेंगे उसका कोड नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं पहले ही बता चुका हूँ। फाइंड नोड का जो नेक्स्ट होगा, और फाइंड नोड का नेक्स्ट क्या है, फाइंड नोड का नेक्स्ट है ई, और न्यू नेक्स्ट क्या है, न्यू का जो नेक्स्ट होगा मतलब ई को पॉइंट आउट करेगा, ठीक है, ऐसे समझ सकते हैं आप। अब उसके बाद क्या होगा, जो फाइंड नोड है उसका जो नेक्स्ट है, मतलब फाइंड नोड किसको रिप्रेजेंट कर रहा है इस केस में, हमारे डी को रिप्रेजेंट कर रहा है। डी का जो नेक्स्ट होगा, फाइंड नोड क्या है, डी है, डी का जो नेक्स्ट होगा वो किस पॉइंट आउट करेगा, आपके न्यू को पॉइंट आउट करेगा। देखिए न्यू को तो पॉइंट आउट करना है डायग्राम के हिसाब से, डायग्राम के हिसाब से न्यू को पॉइंट आउट कर रहा है। अगर मैंने वही आपका डबल Linked list इस तरह से क्रिएट किया होता तो यहाँ पर क्या हो जाता, आपको क्या लगता है ये डी है, डी का जो नेक्स्ट है वो किसको पॉइंट आउट कर रहा है, यहाँ पर एफ के प्रीवियस को पॉइंट आउट कर रहा है। तो आप क्या लिखते हैं, फाइंड नोड, अगर इसको आप नाम नाम देते हैं फाइंड नोड, ठीक है, फाइंड नोड, इसका जो नेक्स्ट है, इसका जो नेक्स्ट है वो किसको पॉइंट आउट कर रहा है, एफ के प्रीवियस को। तो आप क्या लिखते हैं, न्यू के प्रीवियस को पॉइंट आउट कर रहा है, आप लिख देते हैं न्यू का प्रीवियस, जो कि हो जाता गलत, ठीक है। इसलिए मैंने ये वाला तरीका पहले बताया था मैंने इस तरीके से, ठीक है, लेकिन मुझे लगा कि कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगी तो मैंने क्या करा, पूरा डिलीट करके दोबारा से आपको इस तरीके से बता रहा हूँ। तो इस तरीके से आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो आप क्या लिखेंगे, सिर्फ न्यू लिखेंगे, जो भी डायग्राम में यहाँ पर दिख रहा है कि डी का जो नेक्स्ट है वो किसको पॉइंट आउट कर रहा है, एफ को पॉइंट आउट कर रहा है। तो यहाँ से हम इसको हटा देते हैं, इसको अच्छे से नोट बना लीजिएगा तभी आपको हेल्प होगी, ठीक है। ये हमने स्टेप कर लिया। अब देखिए क्या करना है हमें, न्यू का जो प्रीवियस होगा वो किसको पॉइंट आउट करेगा, फाइंड नोड को, फाइंड अंडरस्कोर नोड। यहाँ पर यही तो कर रहा है, ये न्यू का जो प्रीवियस है वो किसको पॉइंट आउट कर रहा है, डी को पॉइंट आउट कर रहा है, मतलब फाइंड नोड को पॉइंट आउट कर रहा है। तो वही लिखा है हमने, ठीक है। उसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर इफ कंडीशन लेकर रहा हूँ, इफ जो न्यू का नेक्स्ट है, अगर न्यू का नेक्स्ट हमारे नॉट इक्वल टू होता है नल के, मतलब अगर ये स्टार्टिंग में ऐड नहीं हो रहा है, मतलब ये पहला एलिमेंट नहीं है, तो मैं क्या करूँगा इस केस में न्यू के नेक्स्ट को, न्यू के नेक्स्ट के प्रीवियस को पॉइंट आउट करा दूंगा न्यू को, ठीक है। अब मैंने ये क्या कहा, ठीक है, अब यहाँ पर आपको कंफ्यूजन होगी होगी। देखिए न्यू का नेक्स्ट कौन सा है, ई, ई का प्रीवियस कौन सा है, न्यू, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर क्या करा रहा हूँ, ये मैंने लास्ट स्टेप लिखा है, मैंने ये लिखा है कि न्यू का जो नेक्स्ट है, क्योंकि ई में, ई हम ई में कैसे पहुंचेंगे, न्यू की मदद से पहुंचेंगे। न्यू के नेक्स्ट किसको पॉइंट आउट करेगा, ई को पॉइंट आउट करेगा, ठीक है। न्यू का जो नेक्स्ट है वो किसको पॉइंट आउट करेगा, ई को। ई का प्रीवियस, ई का प्रीवियस क्या है, ई का प्रीवियस किसको पॉइंट आउट कर रहा है, बताइए। यहाँ डायग्राम से देखिए, ई का जो प्रीवियस है वो नीचे वाली लाइन जा रही है ना, ये फोर वाली, ठीक है, इस ये किसको पॉइंट आउट कर रहा है, न्यू को पॉइंट आउट कर रहा है। तो मैंने यही लिखा है, न्यू का नेक्स्ट मतलब ई, ई का प्रीवियस मैं किसको पॉइंट आउट करना चाहिए, न्यू को पॉइंट आउट करना चाहिए। तो वही यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है, ठीक है। ये आपको समझ में आ गई होगी। और फिर हम इसको यहाँ पर से क्लोज कर देंगे, ठीक है। बस इतना ही हमें यहाँ पर कोड लिखना है, हमारा ये ऐड हो जाएगा, क्या बोलते हैं, किसी भी एलिमेंट के बाद। अब हम नेक्स्ट वीडियो में क्या सीखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में ये सीखेंगे कि कैसे इसी एलिमेंट से आगे अगर ऐड करना है, कोई एलिमेंट दिया है उसके आगे ऐसे ऐड करना है और एंड में किसी एलिमेंट को ऐड करना है, ये हम सीखेंगे। दो चीज़ें आज हमने सीखी कि कैसे आप स्टार्टिंग में ऐड कर सकते हैं और कैसे किसी पर्टिकुलर गिवन एलिमेंट के बाद ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं, ठीक है। इस कोड को इंप्लीमेंट कीजिए, इस कोड को अपने सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में बनाइए, ठीक है। कोई भी एरर आता है तो हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, हमें इंस्टाग्राम में, टेलीग्राम में मैसेज कर सकते हैं और ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम अकाउंट से मिल जाएगी। Thank you for watching, good bye, take care.